Hello friends, good morning. एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने लोकप्रिय YouTube channel HP TET TGT में। गाइज आज तारीख है 6 मई 2021 और आज Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur ने शास्त्री कमीशन का रिजल्ट डिक्लेयर कर लिया है। गाइज हम आपको बता दें, हमने पहले ही अपनी एक्सपेक्टेड कटा में बताया था कि फर्स्ट वीक ऑफ मई में शास्त्री और TGT आर्ट्स का रिजल्ट आने वाला है। गाइज आपको पता है कि हमारी प्रेडिक्शन के बाद जो है कोविड का प्रकोप ज़्यादा बढ़ गया था और उसके बाद कुछ एक कर्मचारी जो है HPSSC Hamirpur बोर्ड के अंदर पॉजिटिव पाए गए थे, तो उस कारण से जो है डिले होगा आर्ट्स के रिजल्ट में। और इसका पूरा मैं आंसर बताने वाला हूँ वीडियो के लास्ट में कि कब जो है TGT आर्ट्स का रिजल्ट आएगा, बिकॉज संभावना ऐसी हो रही है कि वेरी सून भी आ सकता है TGT आर्ट्स का रिजल्ट। बहरहाल वो हम वीडियो के लेटर पार्ट में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे जो TGT माफ़ कीजिएगा, जो शास्त्री का रिजल्ट आया है गाइस, उसके बारे में बात करने वाले हैं। ये अगर किसी को ये pdf चाहिए तो वो हमें कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकता है, हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में उन्हें ये चीज़ सेंड कर लेंगे। तो बहरहाल गाइज़ आज हम इस नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। बड़ा ही खास दिन शास्त्री के लिए, क्योंकि बहुत लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे। और इससे भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ गाइज़, हमने पहले ही अपनी एक्सपेक्टेड कटअप में आपको प्रेडिक्शन बता दी थी कि 6 मई को, यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ मई को रिजल्ट आएगा ही आएगा, और वैसा ही हुआ गाइज़। तो आपने अगर अभी तक का चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऑथेंटिक और बिल्कुल सटीक information regarding the any kind of recruitment of teacher, teacher की किसी भी रिक्रूटमेंट की ऑथेंटिक जानकारी आपको इसी चैनल में ही मिलेगी। बहरहाल बढ़ते हैं आगे। Himachal Pradesh staff selection commission today declare the result of written objective type screening test for the recruitment of 603 post. आपको दिख रही है गाइस 603 पोस्ट के लिए एग्जाम कंडक्ट किया गया था, जिसमें कि अलग अलग कैटेगरी के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। जनरल अनरिजर्व के लिए 219, EWS के लिए 74, वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर के लिए 8, OBC के लिए 95, OBC BPL के लिए 18, OBC ward of freedom fighter के लिए 1, SC अनरिजर्व के लिए 118, SC BPL के लिए 22, SC ward of freedom fighter के लिए 2, ST अनरिजर्व के लिए 34, BPL ST के लिए 11, ST ward of freedom fighter 1 और शास्त्री तो ये 813 थी और ये एग्ज़ाम हुआ था 20 दिसंबर 2020। गाइस जो मैंने यहाँ पे कैटेगरी बताई थी ये आपको शायद पता भी होगा, लेकिन आपको शायद ये पता नहीं होगा कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीटें हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जो शास्त्री है, शास्त्री का जो रिजल्ट है वो तो स्टेट कैडर के अंदर आएगा, लेकिन जो उनकी पोस्टिंग होगी वो डिस्ट्रिक्ट वाइज होगी। आप डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट में बिलोंग करते हैं तो अगर आपका डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपकी मेरिट फॉल करती है तो आप उसी डिस्ट्रिक्ट में रह सकते हो। तो उसके लिए आपको हमारी, अगर आपको पता नहीं है तो आप हमारी वीडियो को वॉच कर सकते हो, उसमें मैंने बताया कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीटें हैं, अलग अलग मतलब डिस्ट्रिक्ट्स में कितनी कितनी नंबर ऑफ पोस्ट्स है शास्त्री के लिए, और इसके साथ LT के लिए भी हमने वहाँ पे बताया है। तो ये 20 दिसंबर का हुआ था। जो यहाँ पे छात्र लिए गए हैं गाइज वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो इस एडवर्टाइजमेंट में 5525 एप्लीकेशन रिसीव हुए थे, जिसमें से 5326 को एडमिट कार्ड जो है रिलीज़ हुए थे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसको चेक करने का तरीका क्या होता है। आप जो है हॉरिजॉन्टली जाना, जैसे आप pdf को चेक करेंगे तो इस तरफ जाना, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट रोल नंबर ये है 8 13 0 0 0, मतलब पाँच बार जीरो और उसके बाद वन है, उसके बाद कहता है यहाँ पे देखें सेवन है, फिर नाइन है, फिर टेन है, फिर फिफ्टीन है, फिर सेवनटीन है। मतलब जो यहाँ पे दिया गया है किसी भी H P S S C Hamirpur जब रिजल्ट डिक्लेयर करता है गाइज वो हॉरिजॉन्टली जो है रिजल्ट डिक्लेयर करते हैं, ये ध्यान रखना है। क्योंकि क्या होता है कि मैक्सिमम जो छात्र है वो साथी है वो क्या कर लेते हैं, मतलब वर्टिकल चेक कर लेते हैं, इस तरह से नीचे जाते हैं, नीचे जैसे देखते हैं ना, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम देखे जाएँ इस वाले रोल नंबर को देखें सेवेंटी एट को, तो वो नीचे चले जाते हैं। जैसे सेवेंटी के आगे किसी का मान लीजिए एटी थ्री है, यहाँ पे देख सकते हैं एटी थ्री है, तो वो जो एटी थ्री तो इधर होगा ना, मैंने बोला हॉरिजॉन्टली चेक करना, वो क्या अगर नीचे देख लेते हैं वो नाइन्टी सेवन देखेगा और सीधे देख लेगा मेरा नंबर नहीं लगा है। तो गाइस ध्यान रखना है आपको, बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ है, बड़े ही आराम से आप इस pdf को देखो, जैसे pdf आपके पास होगी आपको हॉरिजॉन्टली देखना है, मैंने बिल्कुल बताया। जैसे आपको लगता है कि आपके नियर बाई का जैसे फोर्टी थ्री आपका रोल नंबर है तो आप हॉरिजॉन्टली जाएँ, हॉरिजॉन्टली में आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। गाइज मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ क्योंकि मेरे पर्सनली मेरे पड़ोस में ही एक रिलेटिव है जिनका एलटी में सिलेक्शन हुआ है, उन्होंने भी ये मिस्टेक की थी। तो आप प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान रखें, pdf को आप आसानी से रीड करें, बिल्कुल धैर्य बनाकर हॉरिजॉन्टली आपको रीड करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अपना रोल नंबर आप इस pdf में आसानी से चेक कर सकते हैं। वैसे मैं भी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, अगर आपको ये पूरी pdf चाहिए तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में मैं लिंक दे दूँगा, या फिर आपको पता है कि हम व्हाट्सएप में है, व्हाट्सएप ग्रुप हमारा है, तो वहाँ पर भी आप मांग सकते हो ये pdf। तो ये pdf है गाइज़, बहुत लंबी है तो इस पर थोड़ा डिले होगा। बहरहाल आप इस बाकी रिजल्ट को आप देख सकते हैं। और इसके अलावा गाइज जो टोटल है अठारह सौ सोलह जो साथी है उनको इनवाइट किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो आए यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज टोटल जो पोस्ट थी वो छह सौ तीन थी। छह सौ तीन पोस्टों के लिए अठारह सौ सोलह कैंडिडेट को इनवाइट किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। आपको मैं बता दूं, ये तो आपको पता ही होगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन कौन से सर्टिफिकेट्स लगते हैं, कौन कौन से सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गेन कर सकें। तो गाइज़ अगर आपको नहीं पता है तो आप जो है हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। हमने ऑलरेडी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मतलब क्राइटेरिया फॉर पंद्रह नंबर करके एक वीडियो बनाया है जिसमें हमने बताया कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन कौन से सर्टिफिकेट लगते हैं और उनके नंबर की वेटेज कितनी होती है। जैसे हिमाचल लैंडलेस है तो उसका वन नंबर लगता है, नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आपके पास है मतलब बेरोज़गार है तो उसका एक लगता है। इस तरह से हमने आपको बताया है। तो इसके साथ ही गाइज कि पंद्रह नंबर की इवेल्युएशन जो होगी वो shortlist candidate will be conducted, तो वो एक छः से बारह सॉरी बाईस छः दो हज़ार इक्कीस तक होगी। मतलब फर्स्ट जून से बाईस जून तक के बीच में शास्त्री की होगी। उसके लिए आप, आपको क्या है मतलब आपके लिए बाकायदा एक कॉल लेटर आएगा, आपके घर को आएगा, बाई पोस्ट आएगा, कॉल लेटर आएगा। तो कॉल लेटर के ऊपर आपकी पर्टिकुलर डेट मेंशन की होगी। गाइज यहाँ पे देख रहे हैं ना, एक से लेकर बाईस तक सभी शास्त्री वालों की होगी। हो सकता है इसमें बीच में एल टी भी होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि अभी हाल ही में जो है एल टी नॉन मेडिकल और मेडिकल का जो रिजल्ट हुआ था उनकी जो इवेल्युएशन थी वो अभी थी, मतलब मई में होनी थी, क्योंकि कोविड के कारण उनको आगे पोस्टपोन किया गया। हो सकता है कि इसको भी पोस्टपोन कर लें, तो आपको जो है सर्टिफिकेट बनवा ले रहे हैं, शायद ना भी हो पोस्टपोन, तो मतलब इतना लंबा पीरियड दिया गया है। लेकिन आपको जब आपका कॉल लेटर आएगा उसमें एक पर्टिकुलर डेट दी होगी, जैसे मान लो आपको दिया होगा कि बारह छः दो हज़ार इक्कीस को आपको इन्वाइट किया गया, तो आपको बारह तारीख को ही जाना है, क्योंकि बारह तारीख को ही आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होनी है, तो कॉल लेटर में आप इसका ध्यान रखें। तो ये चीज़ है कि शास्त्री का है। इसके अलावा गाइज मैं आपको बता दूँ कि TGT आर्ट्स का रिजल्ट कब तक आएगा, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप ढंग से सुनिएगा। गाइज देखिए, जिस हिसाब से कोविड बढ़ा है और जिस तरह से ये चला है सिस्टम, तो 6 मई को HPSSC हमीरपुर ने शास्त्री का रिजल्ट डिक्लेयर किया है। हो सकता है कि अगर रिजल्ट जल्दी आए, फर्स्ट वीक ऑफ मई बोला था, अगर मतलब रिजल्ट का पूरा इवैल्यूएशन हो चुका होगा, मतलब ये एक्सपेक्टेड है गाइस, प्रोबेबिलिटी है। हम कह रहे हैं कि अगर, क्योंकि हमारे पास ऐसा बोला है कि फर्स्ट वीक ऑफ मई आएगा रिजल्ट, ओके, शास्त्री का तो आ गया, अगर दो से तीन दिन में TGT आर्ट्स का आता है, मतलब जो guys I mean to say कि पूरी प्रक्रिया हो चुकी होगी कंप्लीट एवैल्यूएशन की, पूरा नोटिफिकेशन उन्होंने तैयार कर ली है, बस रिलीज़ करने की देरी है, तब तो दो तीन दिन में आ जाएगा शास्त्री का, सॉरी TGT आर्ट्स का। बट गाइज अगर ऐसा है कि मतलब बहुत सारे अभी पेपर चेक करने को रहे हैं, बहुत सारे फॉर्मेलिटीज़ करने को रही है, तब मतलब डिले होगा ये, तब कन्फर्म डिले होगा, तब हो सकता है कि जून में भी आ जाए या मई के लास्ट में, जब कोविड आप जानते हैं सोलह मई तक तो बिल्कुल क्लोज है, तो अगर मतलब कुछ पेंडिंग वर्क होगा TGT आर्ट्स का तब जल्दी नहीं आएगा, क्योंकि गाइस क्लियर बात है ना, जैसे शास्त्री का, शास्त्री का हो सकता है कि उन शास्त्री का जो बिल्कुल क्लियर था काम और सिर्फ रिलीज़ किया गया है कि उनकी वैसे भी HPSSC हमीरपुर का जो बोर्ड है वो बिल्कुल बंद है, तो ये उम्मीद की जा रही है कि अगर तो शास्त्री TGT आर्ट्स का रिजल्ट आएगा तो गाइज वो दो दो से तीन दिन के अंदर आएगा, मतलब सात मई है, दस मई तक आया तो ठीक है, नहीं तो मुझे लग रहा है कि मई के लास्ट में आएगा या फिर जून को आएगा, क्योंकि आजकल कॉन्टैक्ट भी नहीं कर सकते आप हमीरपुर बोर्ड की, क्योंकि बंद चला हुआ है, आपको ये पता होगा। तो ये चीज़ है गाइज। और इसके साथ ही मैंने आपको पहले बताया था कि फर्स्ट वीक ऑफ मई में TGT आर्ट्स और शास्त्री का आएगा। तो गाइज अब आप ऐसी उंगली ना उठाए कि शास्त्री TGT आर्ट्स का क्यों नहीं आएगा। आप जानते हैं कि आर्ट्स में बहुत सारे साथी होते हैं, वर्क लोड भी बहुत होता है। बोर्ड वालों ने बोला था फर्स्ट वीक ऑफ मई आएगा, हमने भी आपको वो वही चीज़ बताई थी। शास्त्री का खैर आ गया है, उम्मीद करते हैं कि जल्दी ही आर्ट्स का आ जाए। मैंने बता दिया अगर फॉर्मेलिटीज़ पूरी होगी, पेंडिंग वर्क नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ रिलीज़ करने की देरी है, तब तो आ जाएगा दो तीन दिन में। बट अगर वर्क लोड होगा, पेंडिंग होगा भी काम, बहुत सारी चीज़ें करने को होगी, तब जो है बहुत टाइम लगेगा TGT आर्ट्स के लिए। तो इसके अलावा गाइस आप नेक्स्ट कमीशन की तैयारियाँ भी शुरू कर ले अगर कोई ऐसा साथी है, बिकॉज जो है जल्दी ही नेक्स्ट कमीशन भी अब आने वाला है। जैसे ही कोविड मतलब HPSSC हमीरपुर में रिपोर्ट है सबकी नेगेटिव आएगी, मतलब वर्क शुरू होगा फिर से, उसके बाद सीधा ही नेक्स्ट कमीशन होगा, तो उसके लिए आप प्रिपरेशन कर लें। थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें और कोविड के लिए जो इंस्ट्रक्शन जारी किए गवर्नमेंट ने उन सबको फॉलो करें। Thank you guys.